हेलो फ्रेंड्स, मैं study 91 चैनल से नितिन गुप्ता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज दोस्तों हम लोग modern history की क्लास को कवर करने जा रहे हैं, जिसमें आज का टॉपिक हमारा भारत में क्रांतिकारी आंदोलन, यानी क्रांतिकारी गतिविधियां भारत में किस तरह से शुरू होती हैं, उन सभी तथ्यों के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों महान व्यक्तित्व के बारे में जिनका नाम है विनायक दामोदर सावरकर, ठीक है, उनके बारे में स्टडी करने वाले हैं, मित्र मेला के बारे में पढ़ने वाले हैं, अभिनव भारत सोसाइटी के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इस तरह से टॉपिक को आज हम लोग कंप्लीट किया जाएगा, ठीक है। चलिए टॉपिक शुरू करने से पहले एक छोटा सा निवेदन आप सभी से, वही पुराना वाला स्टाइल, क्या कि किसी भी तरह का एडवर्टीजमेंट आता है तो प्लीज उसको पूरा देखा करिए, उसको स्किप मत किया करिए। देखिए ईमानदारी से आपके साथ जो है व्यवहार यहाँ पर किया जा रहा है, सभी विषयों की डीप स्टडी कराई जा रही है और बदले में आपसे केवल इतना कहा जा रहा है कि जो भी एडवर्टीजमेंट आ रहा है वो आप लोग पूरा देखा करिए, उसको स्किप मत किया करिए, ठीक है। तो प्लीज इतनी बात मानिए और वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो शेयर जरूर से करिए, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। तो दोस्तों अगर आपको समझना है भारत में क्रांतिकारी आंदोलन, तो पहले यह समझना पड़ेगा कि अचानक से भारत में क्रांतिकारी आंदोलन कहां से शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि कांग्रेस को अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कि दो खेमे में कांग्रेस बढ़ चुकी थी, एक गरम दल और एक नरम दल, यानी उदारवादी विचारधारा के लोगों ने अपना समूह बना लिया था जिसको हम नरमपंथी नेता बोलते हैं, और उसके बाद उग्र राष्ट्रवादी जो नेता थे, यानी जो थोड़ा सा गर्मी वाला माहौल पैदा करते थे, उनको गरम दल का नेता कहा जाता था। ये तीसरा पॉइंट यहां पर कहां से आ गया, क्रांतिकारी आंदोलन। तो मैं पीछे की चीजें आपको याद दिलाना चाहूंगा ताकि एक बार आपका ओवरव्यू हो जाए और सारी चीजें आपका रिवीजन में आ जाए, ठीक है। चलिए तो वो चीजें मैं आपको याद दिला देता हूं। दोस्तों जैसा कि आपको पता था कि सूरत में जो होता है कांग्रेस अधिवेशन होता है और वहां पर जो है कांग्रेस जो रहती है वो दो हिस्से में बढ़ जाती है। कांग्रेस दो हिस्से में बढ़ जाती है। एक आपका है कि उदारवादी विचारधारा के जो लोग हैं, देखिए आप चीज़ों की इत्मीनान समझिएगा, ठीक है। एक है आपका उदारवादी विचारधारा और दूसरा आपका है उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा। उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा। देखिए उदारवादी विचारधारा के जो लोग हैं ये तो कांग्रेस से जुड़े हैं, यही नरमपंथी नेता कहलाते हैं। लेकिन उग्र राष्ट्रवादी वाले जो विचारधारा के लोग हैं इनको गरम दल का नेता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गरम दल वाले कहे जाते हैं। और इसमें स्पेशली किन लोगों का नाम आता है? लाल बाल पाल और किसका? घोष का। लाल बाल पाल मतलब लाल से हो गया लाला लाजपत राय, बाल से हो गया बाल गंगाधर तिलक और पाल से हो गया बिपिन चंद्र पाल, ठीक है, बिपिन चंद्र पाल। और यहाँ पर एक और नाम ऐड करिएगा अरविंद घोष, अरविंद घोष, ठीक है। ये वो लोग रहते हैं जो उग्र राष्ट्रवादी नेता के तौर पर जाने जाते हैं। आगे चल के दोस्तों यही उग्रवादी जो हिस्सा था ये दो खेमे में फिर यहाँ पर डिवाइड होता है। और यहाँ पर याद रखिएगा यहाँ पर गर्मपंथी नेता एक तरफ हैं और दूसरी तरफ आ गए हैं क्रांतिकारी लोग, ठीक है। क्रांतिकारी लोग जो हैं यानी जिनकी विचारधारा क्रांतिकारी है, क्रांतिकारी विचारधारा वाले लोग यहाँ पर आ गए हैं। और यही आपका तीसरा शाखा है जो आज हम लोग कवर करने जा रहे हैं। तो जानिए उदारवादी के बारे में आप पढ़ चुके हैं, गरम दल वालों के बारे में पढ़ चुके हैं, आज हम लोग क्रांतिकारी विचारधारा के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। लेकिन क्या अंतर है इन दोनों लोगों में, क्योंकि एक ही से डिवाइड हुए हैं तो इन दोनों लोगों में विशेष करके क्या अंतर है। देखिए, एक तरफ उदारवादी नेता लोग क्या सोचते थे, वो सोचते थे कि हम संवैधानिक तरीके से भारत की आज़ादी के लिए लड़ेंगे, हम संविधान के दायरे में रह करके, ठीक है, और उसके बाद भारत की आज़ादी की लड़ाई लड़ेंगे और भारत को आज़ाद कराएंगे। ये उद्देश्य था आपके उदारवादी नेताओं की। यहाँ पर गर्म दल के जो नेता थे या उग्र राष्ट्रवादी जो थे, इनको क्या कहा जाता था, इनके अंदर अगाध प्रेम होता था, देश के प्रति क्या होता था, अगाध प्रेम की भावना थी, ये हमेशा बलि चढ़ने को तैयार रहते थे, ठीक है। और इनका कहना क्या था कि हम लोग बहिष्कार आंदोलन, भाई आखिरी बात पे झगड़ा किस बात पे हुआ था, यहाँ पे टकराव जो था वो किस बात पर हुआ था, इसी बात पे हुआ था ना कि बहिष्कार आंदोलन का प्रचार प्रसार किया जाए और उसको राष्ट्र स्तर पर यानी देशव्यापी स्तर पर उसको प्रचारित किया जाए, लोगों को जो है जागरूक किया जाए। किसके बारे में बताया जाए, बहिष्कार आंदोलन के बारे में, ठीक है। तो बहिष्कार आंदोलन को आधार बना करके, ठीक है, यहाँ पर जो उग्र राष्ट्रवादी लोग होते थे वो क्या चाहते थे कि अपने देश की आज़ादी की लड़ाई में भाग लेना चाहते थे। इसके अलावा दोस्तों ये लोग शांतिपूर्ण और सक्रिय राजनीति की परिकल्पना करते थे। कौन, एक तो तरफ लिखा है शांति प्रिय या शांतिपूर्ण, ठीक है, शांतिपूर्ण यानी ज्यादा हो हल्ला भी ना हो, और दूसरा क्या है, राजनीतिक यहाँ पर हिस्सेदारी अपना दिखाना चाहते थे। कौन लोग, ये जो गर्म दल वाले थे, ठीक है, यानी बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा नहीं, लेकिन इतना भी नहीं कि हम अपना आत्मसम्मान खो दें, ठीक है, हम अपने आत्मसम्मान की रक्षा करते हुए, अपने गौरव को महसूस करते हुए हम इतना काम करेंगे कि ठीक है हम शांतिपूर्ण ढंग से काम करेंगे, लेकिन कहाँ कब तक, जब तक शांतिपूर्ण तरीके से हमसे काम कराया जाएगा तब हम एक सक्रिय राजनीति में हिस्सा लेंगे, ऐसा मानना था ये गर्मपंथी नेताओं का, ठीक है। बाकी ये जो तीसरा पॉइंट यहां पर आ गया दोस्तों, क्रांतिकारी विचारधारा, इसके बारे में आप समझिए। क्रांतिकारी विचारधारा के लोग क्या सोचते थे, वो शक्ति और बल प्रदर्शन करना चाहते थे। क्या करते थे, वो शक्ति और बल के आ, आ, सहयोग से जो है भारत को जीतना चाहते थे। किसके सहयोग से, तो याद रखिए शक्ति और बल के सहयोग से। ये मार्कर थोड़ा सा ठीक नहीं है, ठीक है, हो जाएगा अभी सही। ये शक्ति और बल के बिहाफ पर जो क्या करना चाहते थे, भारत को आज़ादी दिलाना चाहते थे। यानी हमेशा ये कहते थे कि बहुत हो गया, अब अंग्रेजों की हम लोग गुलामी सहन नहीं करेंगे और उनसे हम लोग क्या करेंगे, खुलकर उनकी चुनौती देंगे, उनकी चुनौती स्वीकार करेंगे, लड़ेंगे और अपने देश को आज़ादी दिलाएंगे। ये एक क्रांतिकारी विचारधारा कहता था, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बताया था कि भाई लड़ाई किस बात पर हुई थी, इतना बड़ा टकराव किस बात पर हुआ था, तो एक बार मैं फिर से आपको टकराव के बारे में याद दिला दूं। टकराव इस बात हुआ था दोस्तों कि कांग्रेस जो नेतृत्व कर रही थी नेताओं की, जो आगे जनसमितियां बना रही थी, वो क्या कर रही थी कि ब्रिटिश सरकार के प्रति आवेदन निवेदन की नीति अपनाई हुई थी। यानी शांतिप्रिय तरीके से जाकर के उनके सामने गिड़गिड़ाना, अपने स्वराज के लिए गिड़गिड़ाना, ठीक है, ये सारा उद्देश्य किसका था, कांग्रेस का। और ये बातें पच नहीं रही थी उग्रवादी, उग्र राष्ट्रवादियों को, ठीक है। इसीलिए एक लड़ाई का माहौल बनता है कि यार जरूरत से ज्यादा जो है आवेदन निवेदन की नीति नहीं करनी चाहिए, इतना ज्यादा झुक करके निवेदन नहीं करना है, हमारा देश है, हम किसी दूसरे के देश में नहीं रह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो उदारवादी लोग निवेदन करते थे ब्रिटिश सरकार से, वो कहीं ना कहीं असफल था और उसकी वजह से पूरे देश में और साथ ही साथ कांग्रेस के अंदर दोनों ही तरफ एक जो है निराशा, एक असंतोष जैसा माहौल बन गया था। पूरे देश के लोग देख रहे थे कि बार बार जो है ब्रिटिश सरकार जो है कांग्रेस के प्रस्तावों की अवहेलना कर रही है, उस पर अपना ध्यान नहीं दे रही है, तो कब तक यार अपने मन को लोग जो है मना के रखेंगे, कभी ना कभी तो टूटेगा ना। और थोड़ा मोड़ा नहीं, बीस साल का समय गुजर चुका था, अठारह सौ पचासी से लेकर के उन्नीस सौ पाँच तक में बीस साल का समय गुजर गया। थोड़े समय की बात होती दो चार साल के लिए तो लोग अपने मन को दबाते हैं चलो ठीक है, आ, अच्छा आएगा, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे। लेकिन एक लंबा समय जब बीत जाता है तब लोगों को लगता है कि नहीं अब ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो एक तो सबसे बड़ा कारण यह था कि जो अंग्रेजी सरकार के प्रति आ, हमारी उदारवादी नीतियां थी वो हद से ज़्यादा उदारवादी थी, ठीक है, और उसकी उपेक्षा करते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के लोग। तो ये सबसे बड़ा रीजन था यहाँ पर बंटवारे का, बहुत बड़ा रीजन था। दूसरा और भी रीजन बना, जैसे क्या रीजन बना कि पश्चिमीकरण का प्रभाव बढ़ रहा था उस समय भारत में। पश्चिमीकरण मतलब क्या है कि लोग पाश्चात्य सभ्यता को अपनाने में लगे थे। बात को समझिएगा, जो हमारे उदारवादी नेता थे वो अंग्रेजों को आकर्षित करने के चक्कर में क्या चाहते थे, अपने आप का जो परिवेश था, जो खाने पीने का ढंग था, जो बोलचाल की भाषा थी, जो चलने की स्टाइल थी, जो उनका पहनावा था, ये सब किसमें तब्दील हो चुका था, पश्चिमी सभ्यता में तब्दील हो चुका था। यानी क्या, आज आज देखो ना, आज देखो लोग अपने भारतीय परिधान को भूल गए। हमारा भारतीय परिधान क्या था, कुर्ता था, धोती था। आज हम अपने भारतीय परिधान को छोड़ करके हम लोग क्या कर, वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं। कान में कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ कर लेते हैं, यहाँ कर लेते हैं, टैटू बना लेते हैं, ये सब क्या है। तो हम लोग क्या है, कहीं ना कहीं वेस्टर्न कल्चर से आज जो है प्रभावित हैं, बहुत ज्यादा हमारे ऊपर वेस्टर्न कल्चर का प्रभाव पड़ा है। तो वही पाश्चात्य सभ्यता, वेस्टर्न कल्चर, ठीक है, यहाँ पर वही पाश्चात्य सभ्यता का प्रभाव हमारे उदारवादी नेताओं के ऊपर भी पड़ा, चाहे वो आपके दादा भाई नौरोजी रहे हों, चाहे वहाँ पे और भी जितने बड़े बड़े नेता थे, पुराने नेता, वो सभी उदारवादी नेता जो है किसी न किसी तरीके से पाश्चात्य सभ्यता से प्रभावित थे। लेकिन उस समय में ऐसा नहीं कि हमारे देश के से प्रेम करने वाला कोई नहीं था, हमारे देश की संस्कृति और सभ्यता को समझने वाला कोई नहीं था। थे कौन कौन थे उस समय? स्वामी विवेकानंद थे, उस समय दयानंद सरस्वती थे, उस समय बाल गंगाधर तिलक थे, लाला लाजपत राय थे, एनी बेसेंट भी थी, ठीक है। ये सारे लोग समझते थे, बिपिन चंद्र पाल थे, अरविंद घोष थे, ये लोग समझते थे कि कहीं ना कहीं हमारे ऊपर पाश्चात्य सभ्यता मढ़ा जा रहा है और हमको वेस्टर्न कल्चर को हमारे ऊपर हावी बनाया जा रहा है, इस चीज से हमें मुक्ति पाना चाहिए और हमारा कल्चर अच्छा है, हमारी सभ्यता अच्छी है, इसका भी प्रचार प्रसार हमें करना चाहिए, ठीक है। तो इन लोगों ने कब बताया, लाला लाजपत राय ने भी अपना स्टेटमेंट दिया है, एनी बेसेंट ने भी दिया है, अरविंद घोष ने भी दिया है, सब लोगों ने अपना अपना स्टेटमेंट जारी किया कि हमारी सभ्यता पाश्चात्य सभ्यता से कहीं ज्यादा अच्छी है, बहुत अच्छी है, ठीक है। तो इस चीज का प्रचार प्रसार किया। और एक ये भी वजह थी कि लोग उदारवादी नेताओं से बड़ा चिढ़ रखते थे कि ये लोग यार वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं, ठीक है, ये वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं, एक ये भी जो है कारण था कहीं ना कहीं मन में बनेगा कि नहीं, अगर आप होते तो आपके मन में भी बनता है, ये सबसे बड़ा कारण था। तीसरा कारण जो था दोस्तों, अच्छा चलिए इसको मिटाते चल रहा हूं और बताते भी चल रहा हूं, ठीक है। पहला तो मैंने बता दिया पहला बता दिया कि जरूरत से ज़्यादा उदार होना, जरूरत से ज़्यादा उदार होना एक सबसे बड़ा कारण आपका ये था, जरूरत से ज़्यादा उदार होना मतलब क्या है यहाँ पर उदारता, उदारता जो थी वो बहुत ज़्यादा थी, एक तो सबसे बड़ा कारण ये था। दूसरे कारण पर हम लोगों ने बात किया, उदारता मैंने समझ गए ना कि जरूरत से ज़्यादा निवेदन करना, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात है कि पाश्चात्य सभ्यता का हमारे ऊपर जो है प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ रहा था, वेस्टर्न कल्चर का, एक ये आपका पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट यहाँ पर लिखिएगा कि अच्छा एक बात बताइए दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को चाहिएगा कि मैं एकदम पॉइंट टू पॉइंट एकदम नोट करा दूँ, ठीक है, चलिए नोट ही करा देता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको दिक्कत होगा नोट करने में, ठीक है। अगर मैं यहाँ लिख देता हूँ उदारता तो लोग समझ नहीं पाएंगे, तो ऐसे में उनको प्रॉब्लम होगा, तो उस प्रॉब्लम से मुक्ति दिलाने के लिए यहाँ पर उनको समझाना पड़ेगा। देखिए ऐसे लिखिए, यहाँ पर लिखिए आवेदन निवेदन की नीति, आवेदन निवेदन की नीति, ठीक है, आवेदन निवेदन की नीति यानी जरूरत से ज़्यादा लोग उदार हो गए थे। दूसरा हमने क्या बताया, आवेदन निवेदन की नीति, एकदम आराम आराम से लिखिए। दूसरा लिखा पश्चिमी कारण का बढ़ता प्रभाव, ठीक है, पाश्चात्य सभ्यता का, पाश्चात्य सभ्यता का बढ़ता प्रभाव, ठीक है, ऐसे लिखिए। दोनों के बारे में हो गया, दो हेडिंग हो गया। तीसरी हेडिंग लिखिएगा दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय प्रभाव। कौन सा प्रभाव? अंतरराष्ट्रीय प्रभाव। अभी सर तीसरा कारण कौन सा आ गया? अंतरराष्ट्रीय प्रभाव। इस पे भी मैं आपको लेक्चर दे चुका हूं, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय प्रभाव पर भी मैं आपको लेक्चर दे चुका हूं। देखिए अंतरराष्ट्रीय प्रभाव कैसे पड़ा। जो आपके अफ्रीकन देश थे जैसे इथियोपिया, ठीक है, इथियोपिया ने क्या किया, इटली को हरा दिया। जापान ने क्या किया, रूस को हरा दिया। रूस बहुत बड़ा देश था, रूस को हरा दिया। इसी तरह से मिस्र ने, तुर्की ने, फारस ने, इन सभी ने भी स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाइयां लड़ी और अपने आप को आज़ाद कराया। तो कहीं ना कहीं इन सभी देशों को देख करके हमारे देश के जो नेता थे वो बड़े ओतप्रोत होते थे और उनको लगता था कि हम भी आज़ादी पा सकते हैं, हम भी यूरोपियों से अपने देश को आज़ाद करा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं उनके मन में एक मोटिवेशन पैदा हुआ, ठीक है, यहां पर तो याद रखेगा अंतरराष्ट्रीय प्रभाव इसी को बोलते हैं, ठीक है। तो याद रहेगा ना, पड़ेगा कि नहीं आप बताओ। अगर आपके जैसा आप करना चाहते हो वैसा कोई और देश करता है और आजादी पा जाता है तो क्या आपके मन में नहीं आएगा कि इस तरह से हम भी चीजों को कर सकते हैं, ठीक है। एक तो ये होगा। चौथा कारण लिख लीजिए, भारत की बिगड़ती आर्थिक स्थिति, भारत की बिगड़ती बिगड़ती आर्थिक स्थिति, आर्थिक स्थिति। अब देखिए ये क्या था, बिगड़ती आर्थिक स्थिति, इसमें हम लोग क्या बातें कर रहे हैं दोस्तों। आप सभी को पता था कि अठारह सौ पचासी या मैं बात कर दूं सीधे 19वीं शताब्दी का जो अंत का समय था उसमें बहुत सारे अकाल पड़े थे। नौ बड़े बड़े अकालों के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है, जो कि आपके 19वीं शताब्दी में आए थे। नौ बड़े अकालों के बारे में पढ़ा चुका हूं। अगर टोटल छोटे बड़े मिला दिया जाए तो कुल मिलाकर के अट्ठारह अकाल यहाँ पर पड़े थे, ठीक है। अच्छा, पड़े अट्ठारह अकाल तो क्या इसको लेकर के ब्रिटिश गवर्नमेंट अलर्ट थी? नहीं अलर्ट थी। आगे चल के अच्छा लास्ट टाइम का मैं आपको याद दिलाऊं कि हम लोगों ने पढ़ा था कि महाराष्ट्र में जब प्लेग आया था उसमें लाखों लोगों की मृत्यु हुई थी और उसके लिए प्लेग कमिश्नर की भी नियुक्ति किया गया था जिसका नाम था रेंड। कमिश्नर का नाम था क्या? रेंड, ठीक है। उसका सहयोगी था आयरस्ट। रेंड और आयरस्ट की नियुक्ति की गई थी। और रेंड और आयरस्ट क्या अपने दायित्व को, अपने फर्ज को ठीक ढंग से निभा रहे थे? नहीं निभा रहे थे। वो क्या कर रहे थे? वो घरों में जाकर के महिलाओं के साथ, भाई हमारे बहनों के साथ, ठीक है, उनके साथ छेड़छाड़ कर रहे थे। और उसी बात के लिए तो केसरी पत्रिका में बाल गंगाधर तिलक जी ने अपना लेख निकाला और लेख के बाद उनको क्या कर दिया गया, ठीक है, उनके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चला करके क्या किया गया, अठारह महीने की जो है जेल दे दिया गया, ठीक है, कि ये गलत चीजें हैं। तो याद रखिए कहीं ना कहीं क्या लोगों के मन में आएगा कि नहीं कि अंग्रेजी सरकार हमारे लिए गलत है, ये सारी चीजें, और हम ऊपर से ये चीजें सपोर्ट किसको कर रही थी, यहीं पर यही वजह थी। मैं आपको ये बता रहा हूं दोस्तों क्या वजह थी कि उदारवादी नेताओं के मन में थोड़ा परिवर्तन हुआ और वो उग्र राष्ट्रवादी या क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल हो गए, क्या वजह थी। तो पहला वजह था आवेदन निवेदन की नीति, दूसरा वजह था पाश्चात्य सभ्यता, तीसरा वजह था अंतर्राष्ट्रीय प्रभावों को देख करके उनके अंदर मोटिवेशन पैदा हुआ, चौथा था भारत की बिगड़ती आर्थिक स्थिति को देख करके उनके मन में कहीं ना कहीं यह प्रभाव आए। आगे आपने देखा कि किस तरह से चापेकर बंधुओं ने क्या किया, हत्या कर दिया रेंड और आयरस्ट की, ठीक है, तो वो भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं। पांचवा कंडीशन लिखिएगा बंगाल विभाजन, ठीक है, बंगाल विभाजन। तो कहीं ना कहीं एक मन में जो है द्वेष था ही, और इसी में कर्जन ने क्या कर दिया, बंगाल विभाजन कर दिया। तो बंगाल विभाजन जब हो गया तो बताइए कि थोड़ा और उनके अंदर उग्र राष्ट्रवादी भावना पैदा होगी कि नहीं होगी पैदा। इसीलिए दोस्तों कर्जन के सात सालों के शासन को कहा जाता है कि शिष्टमंडलों, भूलों और आयोगों का यह समय था, ठीक है। याद रखिए एग्जाम में आपसे पूछता है कर्जन के सात सालों को हम किस नाम से जानते हैं। सात साल तक था ना, कैसे था, अरे अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच तक जोड़ लीजिए, कितना साल हो जाएगा, सात साल। और इसी को कहा गया है शिष्टमंडलों, याद रखिए शिष्टमंडलों, आपसे एग्जाम में पूछता है शिष्टमंडलों, भूलों तथा आयोगों का काल, भूलों तथा दिख रहा है ना, तथा आयोगों का काल, ठीक है, किसको कहा गया है, ये कहा गया है कर्जन के समय को, ठीक है, कर्जन के समय को क्या नाम दिया गया है, शिष्टमंडलों, भूलों तथा आयोगों का काल कहा गया है। तो कुल मिला जुला के ये बहुत बड़े कारण थे। तो अब बताइए लोगों के मन में क्रांतिकारी विचार आना संभव है कि नहीं संभव? अगर इतने सारे कारण हो तो क्या आपके शरीर में गर्मी नहीं आएगी कि या तो भारत के लिए लड़ो और लड़ते लड़ते इन लोगों को मार के भगा दो, खदेड़ के भगा दो, अगर ये इतने ज्यादा नीचे गिर गए हैं तो, ठीक है। और इसीलिए हम अपनी कहानी आज शुरू करने जा रहे हैं। कहां से हम पढ़ाने जा रहे हैं Bhaarat Mein Kraantikaaree Aandolan, और उसके बारे में बात करने जा रहे हैं सबसे पहले महाराष्ट्र के बारे में। कल वाली क्लास में हम लोग बंगाल और बिहार के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं। ये तो मैं आपके लिए खाली बेस तैयार कर रहा था कि भाई लोगों के मन में क्रांतिकारी बनने का विचार कैसे आ गया। तो ये पांच बड़े कारण थे जिसने लोगों को क्रांतिकारी बनने पर मजबूर किया, ठीक है, ये पांच कारण थे। चलिए स्टार्ट करते हैं महाराष्ट्र से। दोस्तों अगर मैं महाराष्ट्र की बात करूं और महाराष्ट्र में सबसे पहले संगठन की बात करूं जिसने सबसे बड़ा योगदान दिया अपना, तो उस संगठन का नाम क्या था? ये तो यार मार्कर चल ही नहीं रहा, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए अठारह सौ छियानवे सत्तानवे, अठारह सौ छियानवे से सत्तानवे में एक यहाँ पर संगठन बना था जिसका नाम था व्यायाम मंडल। पढ़ा चुका हूँ आपको इसके बारे में। व्यायाम मंडल क्या बना, यह एक व्यायाम मंडल बना यहाँ पर, ठीक है। देखिए एक संगठन था, जरूर इसका नाम था व्यायाम मंडल, ठीक है, लेकिन ये क्या था, एक राजनीतिक संगठन था। राजनीतिक नहीं, हाँ मान भी सकते हो। और इसकी स्थापना हुई थी पूना में। कहाँ पर हुई थी? पूना में हुई थी, महाराष्ट्र के पूना में इसकी स्थापना होती है। किसने किया था आपसे भी एग्जाम में पूछता है, तो याद रखिएगा चापेकर बंधु ने किया था। किसने? चापेकर बंधु ने। इसकी स्थापना किसने किया था, एग्जाम में यही सब पूछता है। देखिए चापेकर बंधुओं ने इसका इस्तेमाल किया था। बंधुओं मतलब जाहिर सी बात है दो लोग यहां पर है चापेकर बंधु में, ठीक है। यहां पर दो लोग हैं, एक है दामोदर, दामोदर पहले का नाम है, ठीक है, दामोदर हरि चापेकर, ठीक है। दूसरे का नाम है बालकृष्ण हरि चापेकर, ठीक है। हरि लगा लीजिए, हरि चापेकर लिख लीजिएगा। दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर ने मिल करके व्यायाम मंडल की स्थापना किया था। दोनों लोग भाई भाई थे, ठीक है, इन्होंने स्थापना किया। और जब अंग्रेजों का बढ़ता हुआ प्रभाव देखा ना, जब देखा कि प्लेग कमिश्नर हमारे घर में आकर के हमारी माँ बहनों को छेड़छाड़ कर रहे हैं उनके साथ, ठीक है, तो इन लोगों को बड़ा गुस्सा आया। और इन्होंने अपना गुस्सा कैसे जाहिर किया, इन्होंने महारानी विक्टोरिया की जो मूर्ति थी, ठीक है, उसके मुंह पर अलकतरा लगा दिया। अलकतरा लगाकर उतना विरोध प्रदर्शन किया और कुछ ही समय बाद अपना टीम बनाकर आ, क्या किया, अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए, अपने स्वाभिमान की रक्षा करने के लिए, अपनी रक्षा करने के लिए, ठीक है, उन्होंने क्या किया, रेंड और आयरस्ट की हत्या कर दिया। बोला अगर हम लोगों के रहते हमारी माँ बहनों के साथ कोई इस तरह से छेड़छाड़ करे तो फिर हम लोगों के रहने का कोई मतलब नहीं है। और इन्होंने क्या किया, इन दोनों भाइयों ने मिलकर रेंड एंड आयरस्ट दोनों की हत्या कर दिया। ये अलग बात है कि दामोदर हरि चापेकर को जो है तुरंत फांसी की सजा हो गई, बाद में इनको भी पकड़ करके फांसी दे दिया गया, ठीक है। फाइनली जो संगठन था ये पूरी तरह से टूट गया, पूरी तरह से टूट गया। बहुत सारे लोग इसमें चुगलखोर भी लगे थे, आपको पता होगा दक्षिण भारतीय द्रविड़ लोग थे जिन्होंने अंग्रेजों को सूचना दिया था कि बालकृष्ण चापेकर कहाँ छिपा हुआ है, तब जाकर अंग्रेजों ने उन्हें पकड़ा, उनके साथियों को पकड़ा, उसके बाद उनको भी फांसी दे दी गई। तो ये सारी कहानी तो आप जानते हो। तो यहाँ पर याद रखिए रेंड और आयरिश की हत्या भी इन्होंने किया था। ये तो महाराष्ट्र का पहला संगठन था और ये महाराष्ट्र में पहली राजनीतिक हत्या थी किसकी, रेंड और आयरिश ने। और यहीं से क्रांतिकारी आंदोलन शुरू होता है, यहीं से। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति अगर छोड़ दो, उन्नीसवीं शताब्दी के अंत की बात करो तो रेंड और आयरिश की हत्या से पहला कहानी शुरू होता है। दूसरे अगर मैं संगठन की बात करूं तो पहला संगठन हो गया व्यायाम मंडल, ठीक है। दूसरे संगठन की बात करूं, दूसरे संगठन का नाम था मित्र मेला। आपसे एग्जाम में पूछता है मित्र मेला का गठन किसने किया था, तो याद रखिए बीडी सावरकर ने किया था। बीडी मतलब विनायक दामोदर सावरकर, सावरकर। देखिए यहां पर चापेकर है, यहां पे सावरकर है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, गलती मत करिएगा। तो इन्होंने बनाया। और जब ये हाई स्कूल की परीक्षा नहीं पास किए थे उसके पहले इन्होंने मित्र मेला का गठन किया था। कब? अठारह सौ निन्यानवे में, ठीक है। पहले एक देखिए शुरुआत में तो मित्र मेला का गठन एक्चुअली उन्नीस सौ, सन 1900 में हुआ है। सबसे पहले एक मित्र मेला संगठन बनाते हैं 1899 में, छोटा सा संगठन अपने दोस्तों की एक टीम, बाद में उसको एक बड़े रूप में लेके आते हैं मित्र मेला के नाम से सन 1900 में, ठीक है। तो याद रखिएगा बीडी सावरकर यानी विनायक दामोदर सावरकर ने 1900 में इसको बनाया, ठीक है। अच्छा, मित्र मेला में इनके बड़े भाई का भी योगदान था। इनके बड़े भाई का नाम था दोस्तों गणेश सावरकर। क्या नाम था इनके बड़े भाई का? नाम था गणेश सावरकर। वो भी इस मित्र मेला को बनाने में इनके सहयोगी थे, ठीक है, गणेश सावरकर, गणेश सावरकर। अच्छा चलो इनके बचपन के बारे में थोड़ी सी बातें हम कर लेते हैं। अच्छा एक चीज और कर लो यहाँ पर, आगे चल के यही मित्र मेला जो है यही अभिनव भारत सोसाइटी में कन्वर्ट हो गया। क्या? अभिनव भारत सोसाइटी में बदल गया। अभिनव भारत सोसाइटी 1904, चार साल बाद बदला था, ठीक है। तो दोनों आपसे पूछता है, दोनों के बारे में याद रखिएगा, मित्र मेला, अभिनव भारत, ठीक है। यहाँ पर व्यायाम मंडल तीन हो गया, यानी कुल मिला जुला के महाराष्ट्र में केवल तीन ही संस्थाएं थीं जो क्रांतिकारी आंदोलन किया करती थी उस समय, ठीक, और देश को बचा रही थी, आजादी के लिए जो है यहाँ पर लड़ रही थी। तो यहाँ पर रखिए पहला व्यायाम मंडल। सोचो क्या जरूरत थी यार दामोदर हरि चापेकर को मरने की, क्या जरूरत थी बालकृष्ण हरि चापेकर को मरने की? क्यों? क्योंकि वे चाहते थे कि हम अंग्रेजों की गुलामी सहन नहीं कर सकते, हम मर जाएंगे चलेगा, लेकिन हम अंग्रेजों की गुलामी नहीं करेंगे। और यहां पर वही काम किया बीडी सावरकर ने, बहुत बड़े स्तर पर किया था। आपको समझना पड़ेगा कि बीडी सावरकर के मन में क्या चल रहा था, उनकी विचारधारा कैसी थी, तब आप समझ पाओगे उनकी गतिविधियां आगे क्या क्या हुई। आपको पढ़ के बड़ा मजा आएगा इस चीज को, ठीक है। तो सुनिए हमारी बात को दोस्तों। विनायक दामोदर सावरकर की हम बात करें तो विनायक दामोदर सावरकर जो है ये पैदा हुए थे नासिक में। नासिक में एक जगह है भगूर, भगूर गांव का नाम है भगूर, ठीक है। भगूर में इनका जन्म हुआ था नासिक में, महाराष्ट्र में, ठीक है। और बचपन से कहूं तो पढ़ने लिखने में बड़े तेज तर्राक थे, बहुत तेजस्वी थे, और इसी वजह से टीचरों का, जो वहाँ के अध्यापक होते थे इनके स्कूल के, उन अध्यापकों के सबसे अजीज शिष्य में इनका नाम होता था, सबसे असीम, मतलब बहुत ज़्यादा प्रेम भी करते थे टीचर। उसका एक और वजह था कि बचपन से ही इन्होंने गीता के श्लोकों को कंठस्थ कर लिया था, ऐसा था, ठीक है। और आगे चल के जैसे जैसे अगली कक्षा में पहुंचे वैसे वैसे जो है ये और तेज तर्राक होते चले गए। उसी समय दोस्तों बाल गंगाधर तिलक जी की केसरी वाली पत्रिका बड़ा धूम मचाई थी महाराष्ट्र में, बहुत धूम मचाई थी। और जितने भी नौजवान युवक होते थे उस समय वो इस पत्रिका को पढ़ते थे, केसरी वाली पत्रिका को पढ़ते थे। कौन निकालते थे? बाल गंगाधर तिलक निकालते थे। इन्होंने भी केसरी पत्रिका को पढ़ा, पढ़ करके अपने भाई को दिया, गणेश गणेश सावरकर को, ठीक है। उन्होंने भी इस पत्रिका को पढ़ा और दोनों लोग पढ़ने के बाद इन लोगों को लगा यार कि हम लोगों को जो है अपने जीवन में देश के लिए कुछ काम करना चाहिए, ठीक है, देश के लिए कुछ ऐसा करना चाहिए कि अपने देश को हम आज़ादी दिला दें, अपने देश को हम स्वाधीनता दिला दें, ठीक है। तो एक ऐसा कुछ काम करना चाहिए। तो इनकी विचारधाराओं में धीरे धीरे चेंजिंग आना शुरू हुआ। क्यों? क्योंकि केसरी पत्रिका में कई सारे ऐसे लेख निकलते थे जो कि बड़े ओत प्रोत होते थे, ठीक है। और उसको पढ़ के जो हमारे नौजवान होते थे उनके मन में भी कई सारी प्रेरणाएं मिलती थी। तो कहीं ना कहीं क्रांतिकारी विचार का जो जन्म हुआ इनके अंदर वो कैसे होता, वो तिलक जी की केसरी वाली पत्रिका को पढ़कर होता है। और ये इतने ज़्यादा तेज तर्राक थे कि आगे चल के बाल गंगाधर तिलक को भी पता चल गया कि वी डी सावरकर यानी विनायक दामोदर सावरकर जैसे भी हमारे महाराष्ट्र में लोग हैं, और एक ऐसा नौजवान जो पूरा एक अपनी टीम बना करके ढेर सारे नौजवानों को शिक्षित करने में लगा है, उनके क्रांतिकारी विचारों को बनाने में लगा है, ठीक है। ये अपना जो संगठन बना रहे थे, गुप्त रूप से संगठन चलाते थे। अगर अंग्रेजों को पता चल जाता तो अंग्रेज इस संगठन पर रोक लगा देते, बंद कर देते, ठीक है। कहीं ना कहीं मुकदमा चला करके इन लोगों को क्या करते, जेल में डाल देते, ये सारी चीजें होती। तो कहीं ना कहीं यह संगठन जो है गुप्त रूप से काम कर रहा था और इसमें जितने भी लोग जुड़ रहे थे वो खासकर नौजवान लोग थे, ठीक है। और ऐसे नौजवान लोग यहाँ पर तैयार किए जा रहे थे जो देश के प्रति जो उनके अंदर अगाध प्रेम हो और देश के लिए जो मरना भी उनके लिए कोई बड़ी बात ना हो, ऐसे लोग यहाँ पर तैयार किए जा रहे थे। आगे बताऊं दोस्तों, अच्छा कभी आपसे पूछे कि मित्र मेला का गठन कब हुआ था तो सन 1900 में बताइएगा, ठीक है। अच्छा एक चीज और पूछे, कभी ये पूछे आपसे एग्जाम में कि देशभक्तों के मेला का गठन कब हुआ था, तो वी डी सावरकर ने 1899 में देशभक्तों के मेला का गठन किया था। याद रखिए मित्र मेला की जगह देशभक्तों का मेला, ठीक है, छोटा सा संगठन था उस समय, तो मैट्रिक की परीक्षा भी नहीं पास किए थे। और आगे चल के दोस्तों इन्होंने वकालत की पढ़ाई किया। वकालत की पढ़ाई इन्होंने प्रथम स्थान में उत्तीर्ण किया, मतलब फर्स्ट डिवीजन पास किया। इसके पहले कोई भी फर्स्ट डिवीजन पास नहीं किया था, ठीक है, ऐसा लिखा है किताबों में, एक बार देख लीजिएगा इसको आप। लेकिन इन्होंने उपाधि ग्रहण नहीं किया। क्यों? इन्होंने कहा हम अंग्रेजों से कोई उपाधि ग्रहण नहीं करेंगे। इतना ज्यादा इनके अंदर जो है इनका खून खौलता था। चलो कुल मिला जुला के ठीक था। 1900 में मित्र मेला बन गया, 1904 में अभिनव भारत सोसाइटी बन गई और अभिनव भारत सोसाइटी बनाने के बाद वी डी सावरकर जो थे और गणेश सावरकर जो थे, ये दोनों लोग, लोगों ने मिलकर के ढेर सारे नौजवानों को शिक्षित करने की ठान ली और किया भी। अभिनव भारत सोसाइटी जो था उस समय का सबसे बेहतरीन सोसाइटी हम बोल सकते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र में सबसे बेहतरीन सोसाइटी उस दौर में कौन था? ये अभिनव भारत सोसाइटी था। अब आगे की कहानी सुनिए क्या होता है। आगे बाल गंगाधर तिलक जी से इनकी मुलाकात होती है। बाल गंगाधर तिलक जी समझाते हैं कि आपको अपनी पढ़ाई आगे कंटिन्यू करनी चाहिए और देश के लिए कुछ अच्छा करना चाहिए। इन्होंने कहा कि बाल गंगाधर तिलक जी से पूछा कि अब क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा कि आपको आगे की पढ़ाई करना चाहिए। और उसके बाद इन्होंने आगे पढ़ाई करने के लिए लंदन पहुंच गए, ठीक है। लंदन जाने से पहले एक छोटी सी मीटिंग रखी थी। उस मीटिंग में इन्होंने कहा था कि हम कहाँ जा रहे हैं, हम अंग्रेजों के घर जा रहे हैं और उनके घर जा करके एक ऐसी योजना बनाएंगे कि उनको भारत से कैसे खदेड़ा जाए, ठीक है। तो याद रखिए पहुंच गए लंदन। कभी कभी आपसे एग्जाम में पूछता है कि लंदन किस जहाज से गए थे, ठीक है। तो याद रखिए पर्सिया नामक जहाज था दोस्तों, पर्सिया नामक जहाज से पहली बार लंदन गए। जब ये लंदन जाने की तैयारी किए, बंदरगाह पर आए, तो वहां पर इनको छोड़ने के लिए अभिनव भारत सोसाइटी के जितने भी मेंबर थे वो सब लोग आए। क्यों? क्योंकि ये सबके प्रिय थे। इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक जी स्वयं यहाँ पर आते हैं। बाल गंगाधर तिलक जी, अच्छा कब जाते हैं? 1906 में जाते हैं। याद रखिएगा यहाँ पर समय।
छह में लंदन जाते हैं। बाल गंगाधर तिलक जी यहाँ पर स्वयं आते हैं इनको विदा, विदा, विदा करने के लिए, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक जी यहाँ पर स्वयं आते हैं इनको विदा करने के लिए। चलिए ये यहाँ से चले गए लंदन। लंदन जाने के बाद दोस्तों इन्होंने क्या किया, एक हॉस्टल था जिसका नाम था इंडिया हाउस। सुना है इंडिया हाउस? इंडिया हाउस दोस्तों एक हॉस्टल का नाम था वहां पे, ठीक है, इंडिया हाउस। इंडिया हाउस की स्थापना किसने किया था? तो याद रखिए श्यामजी कृष्ण वर्मा ने किया था। किसने? श्यामजी कृष्ण वर्मा। श्यामजी कृष्ण वर्मा बहुत बड़े क्रांतिकारी नेता थे, बहुत बड़े क्रांतिकारी विचारक थे। शुरुआत में तो लंदन में काम कर रहे थे, बाद में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनको बहुत ज़्यादा परेशान किया, उसके बाद इन्होंने अपना सारा सेटअप उठा के पेरिस में शिफ्ट कर लिया, ठीक है। तो श्यामजी कृष्ण वर्मा के बारे में याद रखिए, समय आने पर मैं इनके बारे में आपको डिटेल से पढ़ाऊंगा, ठीक है। अच्छा, इनके द्वारा याद रखिए लंदन में होम रूल लीग सोसाइटी बनाई गई थी, जिसका पूरा नाम था India home rule league society. तो एग्जाम में पूछता है आपसे कि India home rule league society, home rule league society जो है किसने बनाया था? होम रूल लीग सोसाइटी किसने बनाया था? कहां पर? लंदन में बनाया गया था। नाम था इंडिया होम रूल लीग। ये बनाया गया था लंदन में, क्योंकि लंदन में सभी लोगों की देखभाल करने वाले एकमात्र व्यक्ति थे, वो कौन थे? श्यामजी कृष्ण वर्मा। और बाल गंगाधर तिलक जी ने उनको सूचना भेजा था कि भाई हमारे यहाँ से विनायक दामोदर सावरकर जी जा रहे हैं, उनके छात्रवृत्ति की व्यवस्था किया जाए, उनके रहने की व्यवस्था किया जाए। तो श्यामजी कृष्ण वर्मा ने यहाँ पर जो इंडियन क्रांतिकारी लोग आते थे उनको इंडिया हाउस में रखा जाता था, और लंदन में क्रांतिकारियों का जो सबसे बड़ा गढ़ था वो यही इंडिया हाउस था। यहीं से बैठकर पूरी प्लानिंग की जाती थी, पूरा प्लानिंग किया जाता था। जब विनायक दामोदर सावरकर जी पहुंचते इंडिया हाउस, उनकी मुलाकात कई लोगों से होता। एक्चुअली एक चीज और बता दूं, उनके मन में एक और चीज रहता है कि मैं लंदन जाकर के क्या करूंगा, मैं नए नए अस्त्र शस्त्रों को खरीदूंगा, नए नए हथियार खरीदूंगा और उनको गुप्त तरीके से भारत भेजूंगा ताकि सशस्त्र क्रांति हो सके। ये किसका, ये किसका मानना था? ये मानना था विनायक दामोदर सावरकर की कि अठारह सौ सत्तावन जैसी एक सशस्त्र क्रांति हमको करनी पड़ेगी, तभी हम अंग्रेजों को यहां से भगा सकते हैं। और एक बात और आपको बताऊं, एक बात सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखिए कि जो इन्होंने अभिनव भारत सोसाइटी बनाया था उसकी बहुत सारी ब्रांचेस खुल गई थी, ठीक है, सैकड़ों ब्रांचेस खुल गई थी जो कि महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और आस, आसपास के जो राज्य क्षेत्र थे वहां तक वो काम करते थे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एक बड़ी सोसाइटी के रूप में उभर रही थी अभिनव भारत सोसाइटी। यहां पे आगे देखिए क्या होता है, अब ये पहुंचते हैं अपने उद्देश्य को लेकर के कि हम वहां जाके क्या करेंगे, नए नए हथियार कह देंगे, उनको गुप्त तरीके से जो है भारत भेजेंगे। किताबों में पिस्तौल रख करके इन्होंने भारत भेज दिया और अंग्रेज पता नहीं लगा पाए, ठीक है, कि कैसे सशस्त्र क्रांति कराया जाए। और यहां पर आ, मतलब कि भारत में, महाराष्ट्र में, अच्छा जब ये चले गए विनायक दामोदर सावरकर तो कौन देख रहा था? ये जो समिति थी, ठीक है, अभिनव भारत सोसाइटी, इसको देख कौन रहा था? तो इनके बड़े भैया थे ना, जिनका क्या नाम था, गणेश सावरकर, वो देख रहे थे। वो इसके लिए लेख लिख रहे थे, कभी सारे कविताएं लिख रहे थे, लोगों को जो है प्रोत्साहित करने में लगे थे। इन्होंने लोगों से कहा कि गोरिल्ला युद्ध नीति को अपनाओ, शिवाजी के द्वारा चलाया गया जो गोरिल्ला युद्ध नीति थी उसको अपनाओ और उसी से हम जो क्या करेंगे, अंग्रेजों को मार गिराएंगे, ठीक है। तो याद रखिए सशस्त्र क्रांति का पूरा एक सिस्टम तैयार कर रहे थे। और सोचिए इंडिया हाउस जाने के बाद उनकी मुलाकात बहुत सारे बड़े बड़े क्रांतिकारियों से होती है। पहले तो आपके श्याम जी कृष्ण वर्मा है, ठीक है, सबसे बड़े क्रांतिकारी श्याम जी कृष्ण वर्मा, ठीक है, बहुत बड़े क्रांतिकारी, ये तो सारा सिस्टम देख ही रहे हैं। मदन लाल धींगरा का नाम सुना है? मदन लाल धींगरा, ठीक है, मदन लाल धींगरा का नाम सुना होगा। अभी आगे मैं कहानी बताऊंगा कि मदन लाल धींगरा ने किस तरीके से कर्नल वाइली की हत्या किया था, ठीक है, तो इन ये भी इनकी मुलाकात यहाँ हो जाती है। लाला हरदयाल का नाम सुना होगा, लाला हरदयाल, देखिए इन सारे लोगों से मुलाकात यहीं पर होती है। लाला हरदयाल, इतिहास यार बड़ा इंटरेस्टिंग विषय है, बस आप पढ़ो उस तरीके से। यहाँ पे सोचिए, एक तो विनायक दामोदर सावरकर ऐसे ही इतने बड़े क्रांतिकारी नेता, और मिल के जाके मिल गए किससे? मदन लाल धींगरा और बड़े क्रांतिकारी, लाला हरदयाल और बड़े क्रांतिकारी, श्यामजी कृष्ण वर्मा और बड़े क्रांतिकारी, ज्ञानचंद्र वर्मा और बड़े क्रांतिकारी, ठीक है, इन लोगों से जाकर मुलाकात हो गया, ज्ञानचंद्र वर्मा, ठीक है, इन लोगों से जाके मुलाकात हो गया। अब क्या था, अब जो है कोई सशस्त्र क्रांति करने से कोई रोकने वाला नहीं था, ठीक है, ये सारी। अब जब यहां पर इंडिया हाउस में सारा गतिविधियां होने लगी, धीरे धीरे ब्रिटिश गवर्नमेंट को पता चला। ब्रिटिश गवर्नमेंट को जब पता चला उसके होश उड़ गए, अरे हमारे लंदन में आकर के भारतीय क्रांतिकारी इतना बड़ा काम कर रहे हैं। उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहां पर छापा मार दिया और मुकदमा चलाया। किसके ऊपर? यहां से गिरफ्तार कर लिया गया किसको? आपके बी डी सावरकर को। अच्छा यहाँ पे देखिए विनायक दामोदर सावरकर का नाम तो लिखा ही नहीं मैंने, तो बी डी सावरकर, बीडी सावरकर, क्या किया गया दोस्तों, यहां से बीडी सावरकर को कर लिया गया गिरफ्तार, ठीक है, गिरफ्तार करके वापस उनको भारत भेजा गया। अच्छा फिर पूछा जाता है कि किस जहाज से भेजा गया? मोरिया जहाज से भेजा गया था। पारसिया से आए थे, मोरिया से गए थे, पारसिया मोरिया, पारसिया मोरिया याद रहेगा, पारसिया जहाज से आए थे, मोरिया नामक जहाज से इनको जो है वापस भेज दिया गया, मोरिया नामक जहाज से, ठीक है, इनको वापस भेजा गया, इनके ऊपर मुकदमा चलाया गया, ठीक है, एक मुकदमा लिखा गया इनके ऊपर, वही चलाया गया। अच्छा एक चीज और बताऊं, जब ये जहाज से मोरिया नामक जहाज से जा रहे थे भारत ना, भारत के तटीय क्षेत्र में पहुंचने वाले थे, तो इन्होंने कहा कि भाई मुझे शौच लगा बहुत तेज, मुझे शौचालय करना। अंग्रेजों ने कहा ठीक है चलो शौच करने। जब थोड़ा साइड में जाते हैं ना, आओ ना देखा ताओ सीधे कूद गए समुद्र में। कहां कूद गए? समुद्र में। जी हाँ दोस्तों, विनायक दामोदर सावरकर जी तटीय क्षेत्र में जैसे ही पहुंचने वाले थे उसके पहले ही कूद गए समुद्र में और तैर तैर कर कहां पहुंच गए? किनारे पहुंच गए। अंग्रेज में हाहाकार मच गया कि भाई इतने बड़े क्रांतिकारी को वहां से ला रहे हैं जो समुद्र में कूद गया। देखो कोई नदी में कूदता है तो समझ में आता है, कोई समुद्र में कूद जाए तो वो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। समुद्र में कूद करके तैर करके बाहर आ गए, ठीक है, बाहर आए और इन्होंने अपने आप को गिरफ्तार करा लिया फ्रांसीसी सिपाहियों से, ताकि कहीं ना कहीं अंग्रेजी सिपाहियों से दूर रहें। लेकिन अंग्रेजी सत्ता उस समय काफी हावी थी, उन्होंने फ्रांसीसियों पर जो है थोड़ा सा दबाव बनाया। बाद में फ्रांसीसी सिपाहियों ने क्या किया, इनको उठा के सौंप दिया अंग्रेजों को, ठीक है, और अंग्रेजों ने यहाँ पर क्या दे दिया, इनको आजीवन कारावास की सजा सुना दिया, ठीक है। आगे चल के दोस्तों इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम पर एक किताब भी लिखी है।
1857 इस किताब का नाम है, जो कि सबसे बढ़िया तथ्य प्रस्तुत करती है अठारह सौ सत्तावन की, क्योंकि बाकी सारी जो किताबें कहीं ना कहीं अंग्रेजी इतिहासकारों के द्वारा लिखा गया है तो उसमें बहुत ज़्यादा वर्णन नहीं मिलता है, लेकिन बी डी सावरकर के द्वारा लिखा गया जो अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम की किताब थी, ये अपने आप में सबसे बढ़िया तथ्य प्रस्तुत करती है। और इसको लिखा, जैसे अंग्रेजों को पता चला कि बी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ऊपर किताब लिखा है, उनका दिमाग सटक गया, उनके होश उड़ गए, उनके पैर के नीचे से जमीन खिसक गई। क्यों कि अरे बाप रे, इतना बड़ा क्रांतिकारी, ये तो लंदन में रह के इतनी बड़ी क्रांति कर रहा था, हम यहां से यहां आए, समुद्र में कूद गया, ठीक है, अपनी जान भी बचा लिया, अब हम इसको गिरफ्तार भी कर लिया, उसके बाद भी इतना बड़ा काम कर रहा है, अगर ये किताब रिलीज हो गई तो भारत में क्रांति होने से कोई रोक नहीं सकता है। ठीक है, भारत में क्रांति होने से कोई रोक नहीं सकता। अब अंग्रेजों के अंदर एक डर बैठ गया, किसके खिलाफ? ये बी डी सावरकर के खिलाफ इतना डरने लगे। पहली बार ऐसा मौका था कि कोई किताब पब्लिश होने से पहले अंग्रेजों के होश उड़े थे। ठीक है, अंग्रेजों ने अपना जी जान लगा दिया कि किताब प्रकाशित नहीं होने देना है। पूरे भारत में सारे जितने भी प्रिंटिंग प्रेस थे उन सभी पर एकदम दबाव बनाया गया कि कोई भी इस किताब को छापेगा नहीं, गोली मार देंगे, ठीक है, कोई नहीं छापेगा। गुप्त रूप से किताब लंदन भेजी गई, ठीक है, यहां नहीं छपेगा वहां छपेगा, ठीक है। सोचो, गुप्त रूप से इस किताब की प्रति कहां भेजी गई? लंदन भेजी गई, लेकिन वहां भी अंग्रेजों ने अपना सारा जी जान लगा दिया, वहां भी नहीं छपने दिया। फिर वहां से किताब पेरिस गई, वहीं पर रहते थे ना श्यामजी कृष्ण वर्मा, वहां भी अंग्रेजों ने जो है पूरा वो कर लिया, लेकिन वहां से भी किताब नहीं छपी। ये हुआ कि कब तक देखोगे, दुनिया में बहुत सारे देश हैं, कहीं ना कहीं तो किताब छपेगी। और आगे पता है, आगे चल के हालैंड एक देश पड़ता है दोस्तों, हालैंड में एक किताब फाइनली छप जाती है और आज भी उसकी प्रति मौजूद है। और सबसे बढ़िया तथ्य अगर कोई प्रस्तुत करता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, तो विनायक दामोदर सावरकर जी द्वारा लिखा गया जो किताब है यही। चलिए, ये मामला तो इधर चल रहा था, इनके भैया का क्या हाल चल रहा है जो चला रहे थे अभिनव भारत सोसाइटी, ठीक है, गणेश सावरकर, तो वो क्या कर रहे थे दोस्तों, वो मित्र मेला और अभिनव भारत सोसाइटी के लिए उन्होंने कई सारे कविता और लेख लिखे, इसीलिए इसी पर जो है आरोप लगाकर अंग्रेजों ने क्या किया, उन्हें जेल में डाल दिया और उन्हें क्या कर दिया, बंदी बना लिया, उनको गिरफ्तार कर लिया, ठीक है। अच्छा, एक इसी बीच में केस भी हुआ था दोस्तों, जिसका, जिसको बोलते हैं नासिक षड्यंत्र केस। ये नासिक षड्यंत्र केस क्या था, चलिए इसके बारे में आपको बता देता हूं। और उसी केस में जो है इनको गिरफ्तार किया गया, मुकदमा चला गया, आजीवन कारावास दिया गया। हालांकि बाद में दोष सिद्ध हो जाता है कि इनका कोई जो है रोल नहीं उसमें, बाद में अंग्रेज लोग माफी भी मांगते हैं, ठीक है, तो ये छूट भी जाते हैं। याद रखिए, ये पहले ऐसे क्रांतिकारी नेता थे जिन्हों दो दो बार आजीवन कारावास मिला है। दो बार आजीवन कारावास किसको मिला है? विनायक दामोदर सावरकर जी को मिला है, ठीक है। अभी नासिक षड्यंत्र केस क्या था, चलिए इसके बारे में जान जाइए। नासिक षड्यंत्र मुकदमा, ठीक है, नासिक षड्यंत्र मुकदमा, ये क्या था दोस्तों? नासिक षड्यंत्र केस या ना के नासिक षड्यंत्र मुकदमा, यहाँ केस लिखे हो ज्यादा सुटेबल शब्द है, ठीक है, केस, नासिक षड्यंत्र केस। इसमें क्या था दोस्तों? नासिक का एक आपका डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था, या मैं कह दूं वहां का जिला मजिस्ट्रेट था, ठीक है, वही बात है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम आपका, ठीक है, जिला मजिस्ट्रेट। अच्छा, जिला मजिस्ट्रेट उसका नाम था जैक्सन, माइकल जैक्सन नहीं, खाली जैक्सन, ठीक है, जिला मजिस्ट्रेट का नाम यहाँ पे था जैक्सन, ठीक है। जैक्सन की हत्या हो गई। क्या जैक्सन की हत्या हो गई? इसके पहले रैंड और आयर कमिश्नर की हत्या हुई थी, तो कमिश्नर के बाद तो डीएम का नंबर आता है ना, उसका भी हत्या हो गया, तो यहाँ पर जैक्सन की हत्या। अच्छा, ये केस कब चल रहा था दोस्तों? तो याद रखिए 1908 का केस था। कब का केस है? उन्नीस सौ आठ नहीं, उन्नीस सौ नौ का केस है, उन्नीस सौ आठ नहीं, उन्नीस सौ नौ का केस है, दिसंबर उन्नीस सौ नौ, दिसंबर उन्नीस सौ नौ, माल्य मिंटो सुधार, हाँ उसी के टाइम का केस है, ठीक है, नासिक षड्यंत्र केस। इसमें क्या होता है कि जो नासिक का जिला मजिस्ट्रेट रहता है जिसका नाम रहता है जैक्सन, जैक्सन की हत्या हो जाती है। कैसे हत्या होती है? जैक्सन को गोली मार देता है। कौन गोली मारते हैं? एक आपके महाराष्ट्र में एक गुट रहता है कर्वे गुट, छोटा सा संगठन रहता है कर्वे गुट, ठीक है। कर्वे गुट के हेड रहते हैं अनंत लक्ष्मण कन्हारे। क्या नाम है? अनंत लक्ष्मण, अनंत लक्ष्मण याद रखिएगा, अनंत लक्ष्मण कन्हारे, कन्हारे, ठीक है। अनंत लक्ष्मण कन्हारे जो रहते हैं, इन्होंने क्या किया, जैक्सन को गोली मार दिया। गोली मारने के बाद भगदड़ मच गई। कहां पर? एकदम पूरा हाहाकार मच गया ब्रिटिश गवर्नमेंट में, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, एक अभियान चला। उस अभियान के दौरान जितने भी कर्वे गुट के जितने भी सदस्य थे उन सभी को गिरफ्तार किया गया। ये अनंत लक्ष्मण को भी गिरफ्तार किया गया। इसके बाद कृष्ण जी नाम से एक और मेंबर थे, ठीक है, कृष्ण जी, श्याम जी वर्मा वाला मत करिएगा, ठीक है, ये कृष्ण जी दूसरे हैं, ये थे। और एक और सदस्य था, नाम मुझे नहीं याद है, विनायक के नाम पर ही है, विनायक के नाम पर ही है, विनायक, विनायक देश पांडे, एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, यही नाम है कि कुछ और नाम है। एक्चुअली क्या है ना कि एक ही नाम से कई लोग होते हैं तो बड़ा कंफ्यूजन होता है। यहाँ याद रखिए अनंत लक्ष्मण कन्हारे, कृष्ण जी, ठीक है, और विनायक देश पांडे, इन तीन लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, इनको फांसी दे दिया जाता है। उन्नीस सौ नौ का मामला था, उन्नीस सौ दस में लग जाता है गिरफ्तार करते करते, उन्नीस सौ ग्यारह में इन लोगों को फांसी दे दिया जाता है। और कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में जो क्रांतिकारी गतिविधियां हो रही थी, ठीक है, उनमें फिर से एक बार अंग्रेजों ने लगाम लगा दिया। और एक बात और याद रखिएगा, इसी नासिक षड्यंत्र केस में किसको गिरफ्तार किया गया? बी डी सावरकर को गिरफ्तार किया गया। क्या कह के गिरफ्तार किया गया? क्योंकि भाई आपको पता होगा कि बी डी सावरकर का सबसे बड़ा उद्देश्य क्या था कि वहां से आ, बंदूकों को और हथियारों को खरीद करके भारत भेजना ताकि एक सशस्त्र क्रांति हो सके। तो भारत में अगर उनके क्षेत्र में क्रांति हो रही है तो वहां का जो सबसे बड़ा नेता था उसको गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है। हालांकि बाद में नासिक षड्यंत्र मुकदमे का जब रिजल्ट आया तो उसमें इनको बरी भी कर दिया गया, ठीक है। इस तरह से कहानी खत्म होती है यहाँ पर। और महाराष्ट्र में कुल तीन चार आंदोलन थे जिसको आप याद रखिएगा, ठीक है। पहला था व्यायाम मंडल, जिसको चापेकर बंधु ने बनाया था, दामोदर हरि चापेकर, बालकृष्ण चापेकर। रेंड और आयरस की उन्होंने हत्या किया था अठारह सौ छियानवे, दूसरा बना आपका मित्र मेला सन 1900 में, 1904 में अभिनव भारत सोसाइटी। दोनों में ही किसका बड़ा योगदान था? बीडी सावरकर और उनके बड़े भाई गणेश सावरकर का, ठीक है। और जो चौथा था संघ या संगठन छोटा सा, वो कर्वे गुट को ले लीजिए, अनंत लक्ष्मण कर्वे, ठीक है, और कृष्ण जी और साथ ही साथ में विनायक देश पांडे। तो इन तीन लोगों का नाम याद रखेगा। इस तरह से महाराष्ट्र में जो क्रांतिकारी गतिविधियां थी इसका समापन होता है। अब आगे की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे अनुशीलन समिति के बारे में, युगांतर पत्रिका। जैसे यहाँ पर केसरी ने पूरा जोश पैदा कर रही ना, वैसे युगांतर पत्रिका जो है बंगाल में एकदम क्रांतिकारी विचारों को पैदा कर रही थी, ठीक है। तो कल हम लोग उस पर लेक्चर करेंगे और साथ ही साथ पढ़ेंगे कि किस तरह से बिहार में आंदोलन चलता है। और आगे देखेंगे मद्रास में, लाहौर में, जगह जगह पर इस तरह के क्रांतिकारी संगठन बनते हैं और वहां पर जो हमारे पुराने क्रांतिकारी लोग हैं जिसके बारे में हमें इतिहास में नहीं पढ़ाया जाता, उनसे भी हम रूबरू हो पाएंगे, उनके बारे में भी हम लोग पढ़ पाएंगे। तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी? जाहिर सी बात है अच्छी लगी होगी, ठीक है। और अच्छी लगेगी दोस्तों तो प्लीज़ इसको शेयर जरूर से करिएगा, किसी तरह का एडवर्टीजमेंट आएगा तो उसको भी पूरा देखिएगा, ठीक है। चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thank you so much. और एक बात और याद रखेंगे, यहाँ पर सभी विषयों की डिटेल में क्लासेस दी जाती हैं, डीप स्टडी कराई जाती है, तो जो भी विषय आपको पढ़ना है प्लेलिस्ट में आइए, वहाँ आकर के आप लोग डिटेल से चीज़ों को पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए thank you, thank you so much.